आज की हमारी रेसिपी है चटपटी मसालेदार masala idli. तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो आज हम बची हुई इडली से बनाएंगे masala idli. तो चलिए इसे झटपट बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम इडली को छोटे पीस में कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ एक इडली से छः पीस कट किए हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार बड़े या छोटे रखें। देखिए इडली को इस तरह से मैंने इस साइज में कट किया है। तो जब भी चटनी सांभर ख़त्म हो जाए तो इस तरह से इडली को ज़रूर बनाएं, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो पैन को गर्म करें और इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच भरकर बटर और डालेंगे एक चम्मच ऑयल ताकि बटर जले नहीं। बटर मेल्ट हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम एक छोटा चम्मच जीरा और दो हरी मिर्च को बारीक चॉप्ड करके। तो मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा कर लें। इसे हल्का हम फ्राई कर लेते हैं तीस सेकंड तक। और अब इसमें डालेंगे हम एक बड़ा प्याज बारीक चॉप्ड करके। तो प्याज के सॉफ्ट होने तक हमें फ्राई करना है। तो देखिए प्याज का कलर जो है वो चेंज हो रहा है और प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर अदरक लहसुन का पेस्ट स्टार्टिंग में ही डाल देते तो ये तले में चिपकने लगता, फिर प्याज अच्छे से फ्राई नहीं हो पाता। तो दोनों साथ में फ्राई होंगे। प्याज देखिए ब्राउन हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम कुछ सूखे मसाले। तो एक छोटा चम्मच मैंने डाला है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, और यहाँ मैंने थोड़ा सा डाला है रेगुलर लाल मिर्च पाउडर। तो मिर्च की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और आधा छोटा चम्मच मैंने डाला है यहाँ हल्दी पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करें। गैस के फ्लेम को स्लो कर दें ताकि masala जले नहीं। और अब इसमें डालेंगे हम दो टमाटर बारीक चॉप्ड करके। तो टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमें फ्राई करना है। टमाटर अच्छी तरह से जल्दी गल जाए इसलिए इसमें हम डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक। तो नमक डालने से टमाटर जल्दी गल जाता है। तो टमाटर देखिए सॉफ्ट हो गया है। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि मसाले अच्छे से फ्राई हो जाए और फ्राई करते समय वो जले नहीं। मसालों के साथ थोड़ी सी सब्जी को भी फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ वन फोर्थ कप डाला है बारीक कट की शिमला मिर्च और वन फोर्थ कप डाला है फ्रोज़न हरा मटर। आप चाहें तो इसमें गाजर भी ऐड कर सकते हैं या फिर शिमला मिर्च डाल करके भी बना सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच पाव भाजी masala. इससे masala idli का टेस्ट जो है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब मसालों को हमें घी अलग होने तक फ्राई करना है क्योंकि masala जितना अच्छा फ्राई होगा टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो देखिए मसालों से घी अलग हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे बारीक कट की धनिया पत्ती और आधा नींबू का रस।
गैस के फ्लेम को स्लो कर दें। masala थोड़ा ड्राई लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालते हैं, दो तीन बड़ा चम्मच, ताकि masala थोड़ा सा गीला हो जाए। तो देखिए मसाले की कंसिस्टेंसी मैंने ऐसी रखी है। इसमें हम डालेंगे अब इडली को और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करें ताकि सारे इडली पे मसालों की अच्छी सी कोटिंग हो जाए। तो ये हमारे इडली अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा बारीक कट की धनिया पत्ती को डालें और इस गर्मा गर्म idli masala को सर्व करें। तो सर्व करते समय पहले इस पर थोड़ा सा डालें नींबू का रस, थोड़ा सा स्प्रिंकल करें बारीक कट की धनिया पत्ती को और सर्व करें ऑनियन के साथ। तो ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।